हेलो दियर श्रुएंट्स बहुत-बहुत स्वागत था आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टेडी विद दुलार में बच्चों ये क्लास वन का हिंदी बुक है और ये चेप्टर है सिक्स इस चेप्टर का नाम है पूसी पी गई दूध पूसी एक बिल्ली के बारे में बोल रहा है और यहाँ पे एक छोटा सा बच्चा है जो की दूध पिया करता है यहाँ पे देखिए ये पिक्चर दिया हुआ है और इन दोनों के बारे में ही ये एक कविता दिया हुआ है छोटा सा प्यारा सा कविता है ताई हम लोग इसको पढ़ कर देखते हैं मुझे एक नन्हे से बच्चे का कमेंट मिला था और बार-बार रिक्वेस्ट कर रहा था कि सर मुझे इसका विडियो चाहिए तो इसलिए मैं उसके लिए बना दे रहा हूँ इससे और बहुत सारे बच्चों को मदद मिल जाएगा तो हम लोग इस पोयम को पढ़ कर देखते हैं चुन्नो बोला क्यों री पूसी फिर की तुने चोरी दुद्धू सब का सब पी गई नहीं देया की थोड़ी चुन्नो इस बच्चे का नाम है और ये पूसी को मतलब बिली को बोल रहा है कि फिर तुमने चोरी की और सब का सब मेरा दुद्ध पी गई उस पे जरा भी देया नहीं की और फिर आगे दिया हुआ है बड़ी जोर से भूख लगी है बोलो क्या मैं खाऊं अब ये बच्चा बोल रहा है कि तुमने तो सारा दुद्ध पी ली अब मुझे बहुत तेज भूख लग गया है अब मैं क्या खाऊं क्या पीऊं मा पिता जी गए हैं बाहर दुद कहां से पाऊं कि ममी पापा घर में है नहीं अब मैं कहां से दुद्ध पाऊं कौन मुझे दुद्ध देगा अगर जोर से भूखी थी तो मुझको तू बतलाती अगर तुम्हें ज़ादा भूख लग गया था तेज भूख लग गया था तो मुझे बतलाती आधा दुद्ध मैं पी लेता आधा तू पी जाती कि जितना भी दुद्धा उसी में से आधा मैं पी लेता और आधा तुम पी जाती इस तरह से हम लोग दोनों जो है अपने अपने भुग को मिटा सकते थे अब पूसी क्या बोल रही है पूसी बोली सपने में जो तुमने पैर चलाया कि तुम जो सोया हुआ था उस समय तुम कोई सपना देख रहा था और तुमने अपना पैर चलाया और फिर क्या हुआ जूले पर से गिर गई सी सी दूद का जो बोतल था वो नीचे गिर गया दूद फर्स पर आई बोतल नीचे गिरने के वज़े से वो खुल गया और उसका दूद जो है बाहर फर्स पे निकलने लगा फिर इसके आगे क्या दियावा है मीठा मीठा दूद देखकर मन ही मन ललचाई अब जब उसके सामने मीठी सी दूद बह रही है तो उससे रहा ने गया उसका मन ललचाने लगा चाट चाट कर सब पी डाला लोब रोक न पाई कि इस तरह से उसके मन में लालचा गया कि जो दूद बाहर फर्स पे निकल रहा था उसको चाट चाट कर सब पी गया वो अपने आपको रोक नहीं पाई अब तो गुस्सा छोड़ो मैंने सची बात बताई बिली उस बच्चे से कह रहा है कि मैंने जो बिता सब सारी सची बाते बतला दिया अब गुस्सा करना छोड़ दो आओ दोस्ती कर लें दोनों खतम कर दे लडाई कि अब मैंने जो बात थी हो सारी बतला दिया अब हम लोग दोस्ती कर लें और ये लडाई को यहीं पर खतम कर दें तो यहाँ पर यह पोयम समाप्त हो गया है कि इसमें कुछ sometime दिया हृँ है यहाँ पर फिर से यहाँ दिया हृआ है और यह पिक्चर में यहाँ दôm दिखाय question number two में खाली अस्थान को भरने के लिए कहा गिया है तो इसको हम poem देखकर असानी से भर सकते हैं और तिसरे नमबर में कविता की चार पक्तियां सुना बच्चों को याद करने के लिए कहा गिया है सिर्फ अंसर हो जागा पूसी और इसके आगे नहीं दिया हुआ है तो आएए मैं इस चप्टर का अंसर अलग से लिखके दिखा देता हूं यह है चप्टर शिक्स का question answer वाइक बनाने के लिए कहा गया है दूद भूख सपना लोब और बात तो इसका वाइक यहाँ पे मैंने बना दिया है यहाँ पे देखकर बना सकते हैं दूद मिठा है भूख लग गई सपना तूट गया लोब अच्छा नहीं होता सची बात कहो और यहाँ पे अले अस्थान बरने के लिए कहा गया है तो कर नमबर में आप पोयम को देखकर भी भर सकते हैं यहाँ पे मैंने भर दिया है दुद्धु सब का सब पी गई मा पिताजी गए हैं बाहर आधा दूद मैं पी लेता मन ही मन ललचाई मैंने सच्ची बात बताई यहाँ पे हो ग उस्तक में खोजें किसने कहा तो यह बात किसने कहा था यहाँ पे लिखावा है आधा दूद मैं पी लेता आधा तू पी जाती यहाँ बात कहा चुन्नू ने वो चोटा बच्चा था उसका नाम था चुन्नू तो उसने कहा था इसको और खा नमर में किसने कहा आओ दोस्ती कर लें दोनों कर दें खतम लड़ाई तो ये बात कहा पूसी पूसी उस बिल्ली का नाम था तो पूसी ने कहा इस तरह से यहाँ पे एचप्टर समाप्त हो गया है अगर आप लोग को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक किजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए इससे तरह से आप लोग के लिए हमारे चैनल में वीडियो आते रहेंगे तो इसके अगले एक्सरसाइज के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे तो चलिए हम लोग अगली वीडियो में चलते हैं